नमस्कार मेरे प्यारे साथियों स्वागता आपका अपने यूट्यूब चैनल पवनहिश्टी क्लासिज में साथियों आज हम डचोंके बारे में जानेंगी कि इन्होंने किस प्रकार से भारत में आगमन किया और इनसे कौन-कौन से महत्पूर्ण वाक्या या तत्या हैं जो की पेपरों में पूछे जाते हैं इन्होंने व्यवपार की माध्यम से अपने छेत्र को किस प्रकार से आगे बढ़ाया और कहां-कहां पर इन्होंने अपने कारखाने इस्ताफित किये इनके बारे में हम जानेंगे तो मेरे प्यारे साथ यो चैनल नया है इसे जादर से जादर लाइक, सेयर और सस्क्राइब करें तो देरी ना करते हों शुरू करते हैं डचों का आगमन भारत में तो डच जो थे लीशादेन थे एक लीशादेन विद्वान लेखक तो लीशादेन ने भारत के उपर एक किताब लिखी थी तो लीशादेन की जो पुस्तक थी उसको पढ़कर डचों की जो दिलचस्पी थी ना वो भारत की पिरती हो गई उन्होंने पुस्तक को पढ़ा भारत के बारे में जाना तो इनकी क्या है दिल्चस्पी यानि कि यह भारत के ओर आकर्शित हो गई तो क्या होता है यह भारत की तरब प्रूश की कारण बढ़ते हैं लीसा देन की पुस्तक के कारण जानते डच थे कौन डच जो थे वो नीदरलेंड या हॉलेंड के निवासी थे लीसा देन की पुस्तक पड़ी जिसके कारण यह भारत की तरब आकरशित हुए यानि इनकी गिल्चस भी भारत के पिर्ति जाग गई अब 1500 पिचाण में छ्याण में इस वी में इनका पिर्तम जाजी बेडा कौन साथा कारनियलियस और किसके नेतरत में तो हाउट मैन के नेतरत में पिर्थम जहाजी बेडा कहां पहुंसता है भारत की जगा सुमंत्रा और बेंटम वहाँ पर पहुंसता है तो वहाँ पर ये कंपनी स्तापित भी करते हैं और कंपनी स्तापित करते हैं तो इस कंपनी का मूल नाम क्या था वेरिंग क्या नाम थाए इंडि से कमपनी इसका मूल नाम था लेकिन जब ये 602 में भारत में आते हैं 602 में पिर्धम कमपनी इसतापित करते हैं भारत में 602 में आते हैं 605 में पहली company लगाते हैं क्या हुआ 602 में आते हैं 605 में अपने पिर्थम company स्तापित करते हैं उसका नाम क्या था Dutch East India Company क्या था Dutch East India Company ये था भारत में जब किसका मुण नाम मैंने भी आपको बताया अब होता क्या है जब ये भारत में आते हैं तो डचों की जो डच थे इनकी संसद ने 11 इनकी संसद में 17 व्यक्ति यानि बोर्ड मेंबर बनाए 17 बोर्ड मेंबर ठीक है ये क्या करते थे इन्होंने ही संसद में बिलपास किया उसे प्रिस्तावित किया पारित भी किया और 21 साल के लिए उसे वो सारे अधिकार दे दिये कि आप जाओ और भारत में विलेशों में सासन करो। उस समय इस कंपनी की पूंजी कितनी थी तो 65 लाग गिल्डर थी। अब इधर तो डचावे इधर पूर्तगाली थे इधर अंग्रेज इधर मुगल बादसा और इधर डकन के बादसा तो सभी अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहे थे ठीक है तो इनके बारे में और थोड़ा विस्तार से हम जाल लेते हैं तो कहां कहते हैं या होलेंड या नीदर लेंड के निवासी थे नीशा टैन की पुस्तक इन्होंने पढ़ी और उस पढ़ने के बाद में इनकी भारत की पिट्टी दिल्चच्पी जागी और ये 1545 में चाडमे में पिरतम जहाजी बेड़ा लेकर जिसका नाम ता कारनेलियस क्योंकि हाउट में के नेतरत में सुमंत्रा और बेंटम पहुचता उसके बाद में ये क्या करते हैं 602 में 602 में कमपनी आफ नीदर लेंड की इस्तापनाई जहां पर होती है कमपनी आफ नीदर लेंड क्या नाम था 602 में कमपनी आफ नीदर लेंड लेकिन इसका मूल नाम क्या था company का वो मैंने भी आपको बताया वेरिंग दे ओस्ट इंडिसे company यानि VOC क्या नाम था मूल नाम 602 में जो इस्तापित हुई थी उस company का नाम था company of netherland लेकिन मूल नाम मैंने भी आपको बता दिया अब होता कहें Dutchist India company ये भारत में हुई थी इसकी इस्तापना भारत में हुई थी अब देखो इसके तीन नाम मिल गए एक दो तीन तीनों में से पेपरों में कुछ भी आजाए आसानी से जबाब दे दोगे ये क्या था संसद Dutch की संसद ने इसे पारित किया था 17 इसके board member परते दोश्की देखरे करेंगे 21 साल के लिए सारे अधिकार इसको company को दे दिये गए इसने तो 605 इसमी में इनकी पहली company Dutch की तो मूसली पटनम में क्या मूसली पटनम में 605 इसमी Dutch की पहली factory इस्तापित की गई दचो के द्वारा ये question पेपरों में काफी बाद पूछे जा चुका है इसके बाद इनकी दूसरी company क्योंकि पहली तो सभी जानते हैं लेकिन दूसरी के बारे में भी पेपरों में पूछ सकता है तो दूसरी company जो थी इनकी 1610 इसमी में pet poli क्या pet poli यानि निजाम पट्टी क्या निजाम पट्टी में इस्तापित की गई थी लेकिन सिग्र ही इनका महापद पूर्टगालियों से संगर्स होता है संगर्स होने के बाद में यह क्या करता है यहां से अपनी company को उठाते हैं और तेग पट्टनम यानि देव पट्टनम क्या नाम आता है तेग पट्टनम देव पट्टनम में यह उस company की इस्तापित यानि इस्तापितना इस्तापना कर देते हैं लेकिन होता क्या है कुछ समय के बाद में भया अब इनका संगर्स होता है अंग्रेजों से अब अंग्रेजों से इनका संगर्ष होता है तो अंग्रेज क्या करते है अधिपत्य के बाद यहाँ पर कर लेते हैं अंग्रेज अधिकार अब जब अंग्रेज यहाँ पर अधिकार कर लेते हैं तो इस कंपनी का जो नाम था अंग्रेज उसे बदल देते हैं अंग्रेज इसका क्या नाम रख लेते हैं Saint Fort Davis क्या नाम होगए इसका Saint Fort Davis नाम यह रख लेते है 610 इसमें होता क्या है जो डच थे वो चन्दनगिरी के राजा से एक समझता करते है क्या करते हैं चंदन गिरी राजय कौन था चंदन गिरी का उससे समझाता करते हैं और पूली कट क्या है पूली कट एक जगा है भारत में यह क्या करते हैं पूली कट में एक फैक्टरी की स्थापना करते हैं बहुत चंदन नगर के राजा से कर लेते हैं समझाता 1610 मही और 1610 म से ये देव पत्वनम में इस्ताफित करते हैं अंग्रेज वहां फर अधिपट्चे कर Del10 इने पीट देते हैं बहगा देते हैं उसके बाद अधिकार कर ले रहे हैं और अंग्रेज इसका नाम बदल कर सेंट फोट डेविड रख लेते हैं लेकिन इसके बाद भी संगर से जारी रखते हैं चंदनगिरी के राजा से समझोता कर लेते हैं और इसके बाद में पूली कट में ये एक फैक्टरी की स्थापना करते हैं अब यहां पर आ जाते हैं पूर्तगाली पूर्तगाली इसको विरोध करते हैं क्योंकि तीनों सकती सम मानती समकालिंती पुर्टगाली चीज का विरोध करते हैं और जब पुर्टगाली की यह नहीं मानती तो पुर्टगाली कर देते हैं इस पर सेंट थो में पर आक्रमाण पुर्टगाली कर देते हैं आक्रमाण और 1612 इसमी में इनकी फैक्टरी को 1612 में क्या होते हैं कि त्यूंकि जो छेतर रता वो उसे कोरो मंडल तरवर्टी इसका नाम ता नाम रखता है? गेलिड्रिया है कि इस एक इंहीं पूर्ट हम Snrific कर देते हैं अब क्वे सोला सो बाराइव है का पूलिकट में यह लूए किया करते हैं डच जो थे सोने के सिक्के भी डालते हैं यानि अपने सोने के सिक्कों को भी डच यहाँ पर चलाते हैं जब इस कंपनी की स्तापन हुई थी तो इसकी जो पूंजी थी वो 65 लाख गिल्डर थी ठीक है अब 1616 इस्वी में क्या करते हैं डच जो है सूरत में अपनी फैक्टरी स्तापित करते हैं कौन से इस्तान आ गया सूरत याद रखना सूरत में 1617 इस्वी में कहां पर करते हैं अब देखो 1616 इस्वी में सूरत में अपनी कंपनी स्तापित करते हैं और 1617 इस्वी में यह इस कमपनी का एक पिरभारी बनाते हैं उसका नाम था वैन रवेश्टेयन क्या था वैन रवेश्टेयन को इसका पिरभारी बनाया जाता है किसका इसका सूरत में जो फैक्ट्री थी अब इसका पिरभारी बनाया गया इसके बाद में जो डच थे जो डच थे वो पहुंचते हैं बंगाल डच अपनी साथ ताकत का विस्तार करते हैं और बंगाल पहुंच जाते हैं तो बंगाल में इनकी पहली फैक्टरी याद रखना बंगाल में पहली फैक्टरी पिर्थम डच फैक्टरी कब बनी थी तो कहां लगी थी पिपली में कहां आप याद रख लेना और पिपली के बाद में ये कहां लगाते हैं बंगाल में ही बाला सोर बाला सोर में अपनी कंपनी इस्तापित करते हैं कहां करते हैं बाला सोर में कब करते हैं उसके बाद ये जो अपनी कंपनी स्थापित करते हैं वो करते हैं 1653 ईसवी में कहाँ पर हुगली कहाँ पर है हैं बंगाल में तो इसके निकट में क्या था चिनसूरा चिनसूरा नामक अस्थान था यहाँ पर यह अपनी 1653 एश्वी में कमपनी स्तापित करते हैं और एक किले का भी निर्मान करते हैं उसकिले का क्या नाम था उसकिले का नाम था गुस्तवा उस फोट गुस्तवा उस फोट उसकिले का यह निर्मान करते हैं क्या करते हैं के लिए का निर्वाण करते हैं